Causes of mental retardation. Mental retardation जो है वो जिसको हम इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी भी कह रहे हैं, तो इसकी कॉजेज़ जो हैं वो मल्टीपल हैं। बाज़ औक़ात बच्चे जो हैं वो कुछ उनकी बर्थ के दौरान इस तरह की कॉम्प्लिकेशन होती है जिसकी वजह से वो रिटार्डेशन का शिकार होते हैं, और स्पेशली ड्यूरिंग बर्थ जो ऑक्सीजन है जब बच्चे को प्रॉपर उस उसकी ब्रेन को नहीं पहुंचती, उस वजह से रिटार्डेशन होती है। इसके अलावा जो है वो कुछ उसकी जीन्स में जो है प्रॉब्लम थी और कोई क्रोमोसोमल जो है उसकी कोई इस तरह की इशू आ गया, तो क्रोमोसोम्स की जो है उसकी आ, की प्रॉब्लम की वजह से भी है रिटार्डेशन का इशू हो सकता है। इसके अलावा पेरेंट्स की जो कज़न मैरिजेज़ हैं उसके नतीजे में भी मेंटल रिटार्डेशन देखी गई है, क्योंकि जैसे बाकी ट्रेट्स ट्रैवल करती हैं पेरेंट्स के जीन्स में, तो कुछ डिजीज़ कॉम्प्लिकेट हो के भी इस तरह का इशू क्रिएट कर सकती हैं। तो इसकी जैसे अब देखा जाए तो ट्रामा बिफोर बर्थ है, इसमें इन्फेक्शन हो सकती है और अल्कोहल का या ड्रग्स का या दूसरे टॉक्सिन्स का अगर मदर ने यूज़ किया है, उस वजह से भी ब्रेन की जो डेवलपमेंट है वो कंप्लीट नहीं हो सकती। फिर उसके बाद जो है ऑक्सीजन डेप्रिवेशन है और प्री मेच्योर डिलीवरीज़ जो हैं उसकी रिज़ल्ट में भी ब्रेन की डेवलपमेंट कंप्लीट नहीं हुई होती, उसकी वजह से भी रिटार्डेशन आ सकती है या इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी आ सकती है। फिर उसके बाद इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स हैं, और उसके बाद जैसे जो कॉज इसकी कही जा रही है रिटार्डेशन की, अब जब हम इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स की हम बात कर रहे हैं तो इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स जो हैं उसमें मैंने अभी आपको बताया कि जैसे हम इनहेरिट इनहेरिटेंस में हेल्थ की बाकी अगर लेते हैं ट्रेट्स और कैरेक्टरिस्टिक्स और जीन्स की कैरेक्टरिस्टिक्स लेते हैं, तो इसमें भी ये जो है इनहेरिटेंस में हम ले सकते हैं, डिजीज़ ले सकते हैं। तो कुछ हम मेरी ऑब्जर्वेशन और मैंने कुछ रिसर्चेस जो इसमें देखी, उसमें मैंने देखा कि जो इसकी मेंटल रिटार्डेशन या इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी की हिस्ट्री है कि मदर को कभी किसी ज़माने में बहुत माइल्ड सा कुछ उसका जो मेंटल रिटार्डेशन का इशू रहा, तो आगे बच्चों में भी ट्रांसफ़र होता है। और उसके बाद जो है इसमें एक एज भी मैटर करती है कि बाज़ औक़ात बीस साल तक जो है, बीस साल की उम्र में जाके मदर को ये प्रॉब्लम शुरू हुआ था, तो अब बच्चे भी जाके जैसे जैसे वो अठारह साल की उम्र क्रॉस करते हैं तो बाज़ औक़ात बीस, बाज़ औक़ात पच्चीस साल में जाके उनकी ऐसा ऐसा जो रिटार्डेशन है वो बाय बर्थ नहीं है, लेकिन जो माइल्ड मॉडरेट की जो सूरत हाल है वो बाज़ औक़ात एज के साथ डेवलप हो सकती है। एनवायरमेंटल फैक्टर भी बाज़ औक़ात एक्सीडेंटल भी है, जैसे एक्सीडेंट हो गया है उसकी वजह से ब्रेन की।
जो इंजरी इस तरह की आई है आपकी कि जिसकी वजह से वो इंसान जो है उसकी इंटेलेक्चुअल कैपेसिटीज़ जो हैं वो डाउन हो जाती हैं। तो मल्टीपल रीजंस जो हैं उसकी वजह से मेंटल रिटार्डेशन जो है वो आ सकती है। जैसे क्रोमोसोम की एबनॉर्मेलिटी है और डाउन सिंड्रोम जो है, इसमें फैमिली चेन मैरिजेस जो हैं वो भी इसकी रीज़न होती हैं, कज़न मैरिजेस जो होती हैं। और क्योंकि एक डिज़ीज़ अगर पहले माइल्ड थी तो हो सकता है वो तीसरी जनरेशन में जाके जो है वो सीवियर फॉर्म में आ गई हो। तो ये इस तरह की जो बाज़ औक़ात प्रेगनेंसी और इस तरह की हेल्दी प्रेगनेंसी ना होना, वो भी एक रीज़न बनती है रिटार्डेशन में, जिसमें ब्रेन के ऊपर इफ़ेक्ट है। और इसके अलावा जो है मरकरी और लेड पॉइजनिंग जो है ये भी एक रीज़न है जो ब्रेन की डेवलपमेंट को कंप्लीट नहीं होने देती। हो सकता है किसी मेडिसिन में ऐसा एलिमेंट पाया जाता हो, या हो सकता है एक्सीडेंटली जो मदर है उसका इनटेक जो है फूड कोई ऐसी ली हो या इस किस्म की कोई इनटेक हो जिसमें ये इसकी पॉइजनिंग इस तरह की उसने यूज़ की हुई हो। और सीवियर मैलन्यूट्रिशन यानी कि बच्चे को पूरी खुराक नहीं पहुंची, उसकी बाकी बॉडी ऑर्गन्स के साथ साथ ब्रेन बड़ा इफ़ेक्ट हुआ है। और severe cases of early childhood illnesses हैं जैसे वूपिंग कफ और मीज़ल्स और इस तरह की उसकी ब्रेन इंजरी। बाज़ औक़ात बच्चे जो हैं अगर प्रेगनेंसी के दौरान, डिलीवरी के दौरान उनकी लेट डिलीवरीज़ भी होती हैं, तो उस दौरान भी जो है सबसे जो मेजर चीज़ें देखी गई कि ऑक्सीजन का लेवल मेंटेन नहीं रहा, जिसकी वजह से उनकी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का वो शिकार हुए हैं। तो ये सारी ऐसी रीज़न्स हैं जिसकी वजह से बच्चे जो हैं उनका मेंटल रिटार्डेशन है। लेकिन जो इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है माइल्ड में, उसमें एनवायरनमेंट को भी हमने देखा कि जिस घर में बच्चा साइकोलॉजिकली डिस्टर्ब रहा, फ्रस्ट्रेट रहा फॉर द लॉन्ग टाइम, तो उसकी बाकी फ़िज़िकल डिजीज़ के साथ साथ ये मेंटल डिसेबिलिटी जो है ये भी शुरू हो जाती है, जिसमें वो अपनी अजीब एक एबनॉर्मेलिटी वाला इशू जो है उसके साथ आ जाता है और उसको चीज़ों को को अंडरस्टैंड करना और उसको कॉरेस्पॉन्ड करना उसके लिए मुश्किल होना शुरू हो जाता है। और हम कहते हैं कि ये बहुत सारे साइकोलॉजिकल केसेस ऐसे देखे गए जिसमें उनकी इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का इशू जो आया है वो इन्वायरमेंटल था। इन्वायरमेंट में इतनी फ्रस्ट्रेशन और इतनी सख्ती थी घर के अंदर डिसिप्लिन की, जिससे बच्चों की जो इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुई। तो दोनों चीज़ें जो हैं, बच्चे की हेरिडिटी, एनवायरनमेंट जो है उसका डिलीवरी एनवायरनमेंट भी हम उसको कह सकते हैं, या डिलीवरी टाइमिंग्स में और डिलीवरी की जो कॉम्प्लिकेशंस हैं वो भी हैं, क्रोमोसोम्स की प्रॉब्लम्स भी हैं। तो ये सारी चीज़ें मिलके एक इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी का बायस बन सकती हैं।